बस्पा सुप्रीमो मायवती ने कहा कि महीला आरक्षण बिलको जाती वादी पार्टिया आगे बढ़ते नहीं देखना चाहती इंवर्गों की महीलाओं को अलग से आरक्षण की व्यवस्ता दी जानी चाहिए नमश्कार आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन नियूस मैं बबन का स्वागत किया है इसके साथ ही महीला आरक्षण बिलको लेकर समर्द जताया है मायवती ने कहा कि हमें उमीर है कि इस पर ये बिल पास हो जाएगा जो लंबे समय से टलता जा रहा था इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर महीलाओं को पचास पीसद आरक्षण दिया चाहते हैं इन वर्गों की महिलाओं को अलग से आरक्षिन की विवस्ता की जानी चाहिए अगर ऐसा नहीं होता है तो हम हम यह मान कर चलेंगे कि यह कांगरिस की तरफ इन्हें हाशिये पर रखना चाहते हैं सीटे बढ़ाई जाएं तो किसी भी प्रकार की राजनीते नहीं हो चाहिए हम पुरा समर्थन देंगे और बिल पास करने में हम मदद भी करेंगे अब हाको उता देंकि इस बिल के आने से यूपी में इसका क्या हसर होगा संस्टे में महिला रेक्षन विद्याद पास होने के बाद यूपी में महिलाओं को इसका वड़ा मिलने वाला है बिल पास होने पर यूपी में लोग सभा की 26 सीटे और विदान सभा में 132 सीटे मैलाओं के लिए रिजर्व हो जाएंगी मालूम हो कि यूपी विदान सभा में 400 सीटे हैं जिन में से अभी महस केवल 48 महिला हैं और प्रदेश में केवल 12 पीजदी ही उनकी भागिदारी है वही विदान परीशन में उनकी भागिदारी मातर 36 पीजदी है इसके साथ साथ ही लोग सभा सीटों क की बात के दें तो यहां यूपी में कुल 80 सीटे हैं जिसमें ग्यारा सांसदी महिला हैं यानि उत्तप्रदेश में केवल 14 महिलाओं की प्रतिनिद्व देखने को मिलता है महिला आरक्षन भी देख में लोगसभा और राज्य विदान सभा में महिलाओं के लिए 33 पीजदी आरक्षित करने का प्रस्ताव है लोगसभा में अभी महिला सांसदों के संक्या 15 पीजदी से कम है जबकि राज्य विदान सभा में उनका प्रतिनिद्व 10 परसंट से भी कम है और अगर यह बिल आ जाता है तो यह जो प्रतिशत है यह काफी जादा बढ़ जाएगा लेकिन दर्शकों इस बिल को लेकर अभी भी कई सवाल जो है वो खड़े होते हैं जो विपक्ष यहां पर खड़े करते नज़र आ रहा है अब आप इस बार में या सोचते हैं आपकी क्या रहा है है निश्रेमेंट सेक्शन में जूरू बताएं और देखते रहें नेक्स तैंजी बनेवाँ